सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। किसान भाइयों, धान में कम छिलका बने यानी बालियों में सभी दाने चावल से भरे, उत्पादन धान से टॉप तभी हम सब ले सकते हैं। जो अगेती धान की फसल हमारे किसान भाइयों ने लगा रखी है, जैसे बासमती की कुछ वैरायटियां हैं पंद्रह जीरो नौ, सोलह बानवे या और भी धान की किस्में हैं, वह लगभग सभी गबोट अवस्था में आ चुकी हैं। बस थोड़े दिनों में ही बालियां बाहर को निकलना स्टार्ट हो जाएंगी। इसलिए दानों की क्वालिटी अच्छी हो और फ्लावरिंग सबसे ज़्यादा हो, जिससे दानों की संख्या ज़्यादा होगी, दानों में वजन बढ़ेगा और दानों में चमक आएगी। अब जो आप लोगों को प्रयोग करना है वह भी मैं आप लोगों को वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। धान की फसल में sheath blight, sheath rot, blast रोग व हल्दी रोग की समस्या कई क्षेत्रों में आ रही है। इस पर आपको कौन सा फंगिसाइड का स्प्रे करना है बेहतर रिजल्ट के लिए, साथ आप लोगों को डिटेल से इस वीडियो में बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जो किसान भाई चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास वाली घंटी को प्रेस कर लीजिए, जिससे आप लगातार वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। की फसल किसान भाइयों अगर गपोट अवस्था में आ चुकी है, चाहे कोई भी आपकी धान की किस्म है, आप लोगों को जो स्प्रे करना है। कुछ किसान भाई बहुत बड़ी गलती करते हैं, जो है नाइट्रोजन यानी यूरिया का टॉप ड्रेसिंग करने लगते हैं, जिससे जो फसल है वो ख़राब होती है, दानों की क्वालिटी बहुत ही ख़राब हो जाती है, दानों पे धब्बे बन जाते हैं। इसलिए जब बालियां निकल रही होती हैं उस समय आप लोगों को यूरिया नहीं प्रयोग करनी है, इस बात को भी ध्यान में रखना है। आप लोगों को जो स्प्रे करनी है गबोट अवस्था में बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, बहुत कारगर रिजल्ट हैं। पिछले साल किसान भाइयों ने स्प्रे की थी, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले थे। एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस पोटेशियम नाइट्रेट जो आता है मार्केट में, आप लोगों को जो मात्रा लेनी है वो प्रति एकड़ लगभग एक किलोग्राम से डेढ़ किलोग्राम और पानी की मात्रा रहेगी डेढ़ सौ लीटर प्रति एकड़। अगर आप शाम के समय स्प्रे करते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आप पंद्रह जीरो नौ बासमती की कोई भी वैरायटी है उसमें आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ में किसान भाइयों बहुत सारे मिक्स स्प्रे करने लगते हैं, जैसे किसी फंगीसाइड या इंसेक्टिसाइड मिक्स करके स्प्रे करते हैं। ऐसी गलती आप लोगों को कभी नहीं करनी है। आप लोग लेवल को पढ़ लें, उसके ऊपर लिखा होगा। आपको अगर कोई इसमें मिक्स भी करना है तो एक कोई भी फंगीसाइड मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं, एक से ज़्यादा मिक्स ना करें। अलग-अलग घोल बनाने के बाद जब आप स्प्रे करते हैं उस समय उस घोल को मिला के स्प्रे करें। अब हम जानेंगे किसान भाइयों जो रोग और बीमारियां अटैक करती हैं धान की फसल में, उसको आप लोगों को कैसे कंट्रोल करना है, कौन सा अच्छा फंगीसाइड लेकर आपको स्प्रे करना है जिससे एक ही स्प्रे में सारे काम हो जाएं। अब किसान भाइयों हम जानेंगे जो बासमती धान और भी धान की जो किस्में होती हैं उसमें जो बीमारियां अटैक करती हैं, शीथ ब्लाइट और शीथ रॉड। अगर इनकी पहचान की जाए, जो शीथ ब्लाइट रोग होता है इसकी पहचान किसान भाइयों जहां से आप तने के नीचे देखेंगे, जहां से आपका पानी का स्तर होता है वहां से शुरू होती है, तनों के नीचे से और ऊपर की तरफ बढ़ती है। अब जो शीत रॉड बीमारी होती है इसकी हमारे किसान भाई पहचान, जो बाल निकलती है, झंडा पत्ता होता है जिसमें बाल लपेटी होती है, उस पत्ते पे पहले यह अटैक करती है, पत्ता पूरी तरीके से लाल हो जाता है, सड़ने लगता है और उसके अंदर जो लपेटी बाल होती है वो पूरी तरीके से सूख जाती है और उसके अंदर दाने हैं वो नहीं भर पाते हैं।
अब आप इनकी पहचान करके किसान भाइयों, अगर शीत रॉड की समस्या आपकी धान की फसल में आ चुकी है तो इसको हमारे किसान भाई कंट्रोल जो करना है वो फंगिसाइड लेना है हेक्साकोनाजोल 75% डब्ल्यू जी का, मात्रा रहेगी 26.8 ग्राम और पानी की मात्रा रहेगी 200 लीटर। अब किसान भाई जो शीत रॉड रोग होता है ये 20 से 28 डिग्री तापमान, हाई ह्यूमिडिटी से ये फैलता है। ज़्यादा बारिश, ज़्यादा नमी से भी फैलता है। अधिक यूरिया का प्रयोग करने से भी यह बीमारी फैलती है। अब जो शीत ब्लाइट है वो नीचे तनों से शुरू होकर ऊपर की तरफ जाती है। शीत ब्लाइट के लक्षण दिखने पे आप लोगों को जो स्प्रे करनी है बहुत अच्छे फंगिसाइड हैं, आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। टेबोकोनाजोल 25% जो आती है मार्केट में, मात्रा रहेगी 250 एम एल प्रति एकड़, या किसान भाइयों आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। थियाफ्लूजामाइड 24% की जो आती है, यह भी स्पेशल शीथ ब्लाइट के लिए फंगिसाइड है। मार्केट में ये जो है किसान भाइयों Pulsor के नाम से आता है मार्केट में, और इंडोफिल कंपनी का iglare के नाम से भी आता है। इसकी जो डोज रहेगी किसान भाइयों 160 से 200 एम एल प्रति एकड़। और गलेलियो जो आता है फंगिसाइड, इसकी डोज रहेगी 400 ग्राम प्रति एकड़। गलेलियो में किसान भाइयों जो टेक्निकल होता है Picoxystrobin7% और प्लस प्रोपिकोनाजोल 11% होता है। ये शीथ ब्लाइट व हल्दी रोग दोनों में अच्छा काम करता है। मैंने आप लोगों को नाम इसलिए बताए हैं, कोई किसान भाइयों प्रमोशन नहीं है, प्रचार नहीं है, आप लोगों की मदद के लिए बता रहा हूं मैं। Amistar Top जो फंगिसाइड है बहुत अच्छा है। इसमें भी किसान भाइयों Azoxystrobin 18% और प्लस Difenoconazole 11% होता है। इसकी डोज जो रहेगी वो 200 एम एल प्रति एकड़ रहेगी। इसके स्प्रे से किसान भाइयों दानों की क्वालिटी अच्छी होती है। ये ब्लास्ट रोग पर अच्छा काम करता है। Custodia नाम से जो फंगिसाइड आता है, इसमें किसान भाइयों Azoxystrobin 11% plus Tebuconazole 18% का होता है। इसकी डोज आप लोगों को लेनी है 250 एम एल प्रति एकड़ और पहले स्प्रे में बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी तो किसान भाई इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद। अगले आने वाले वीडियो भी जरूर देखिएगा।